बॉलिवर्ट सेलेब्रिटीज कई बार अपनी फिल्मों से जादा अपनी लव औफ फेर्स को लेकर चर्चा में रहते हैं फिल्म में दुनिया में सच्चे प्यार की कस्में खाने वाले कई आक्तिस को सिर्फ एक बार नहीं बलकि कई बार सच्चा प्यार हुआ है जनमें वो या तो फिल्म के हीरोईन के इश्क में गिरफतार हो जाते हैं या फिर किसी यवावा की दिलरुबार पर दिल्हार बैठते हैं तो आज बात उन स्टार्स के जिनका तभी अपनी फिल्मों के हिरोईन के साथ तो कभी किसी की एक्स गर्फिर्ण के साथ रहा बड़ा इश्गया सबसे पहले बात बॉलिवुड के शो मैन रहे राज कपूर की इंडियन सिनेमा में शो मैन राज कपूर अपने जमानी के बहुत बड़े आशिक रहे हैं राज कपूर ने 19 साल के उमर में 16 साल क्रिशना कपूर से शादी की लेकिन बावजुदिस के उनका नर्गिस के साथ 9 साल तक अफेयर चला जब दिल तूटा तो राज कपूर ने पीना शुरू कर दिया इस पर उनकी पतनी क्रिशना का कहना था राज कपूर साहब को दिल तूटने की तकलीब नहीं थी पर कल का लड़का यानिकी सुनिल्दत उनकी हिरोईन को ले गया इस बात से उनका इगो काफी हर्ट हुआ जिससे वो बाहर ही नहीं आ पाए बिना सलमान की ये लिस्ट पूरे हो ही नहीं सकती थी बॉलिवुड में सलमान खान जितने अपनी फिल्मों के लिए लेम लाइट में रहते हैं उतना ही अपने अफेर्स को लेकर भी इयर 90-80 में सलमान की लाइट में सबसे पहले एंट्रि मारी एक्टरेस संगीता विष्राणी ने संगीता के बाद सलमान की लाइट में पाकिस्तानी आक्डरस सॉमी अली ने दस्तख दी 19 साल की इस आक्डरस के साथ सलमान का रिष्टा काफी अच्छा था यहां तक की दोनों शादी भी करने वाले थे लेकिन किसी बज़े से सोमी का रिष्टा सल्मान से तूट किया फिर उसके बाद सल्मान की लाइफ में आई विश्व सुंदरी एश्वरा राय जिन से भी सल्मान का रिष्टा जादा दिन तक नहीं चला और इसके बाद कट्रीना और ना जाने कितनी आक्टिसिस के साथ सल्मान अपना नाम जोड़ चुके है आज की हॉट कपुल कहें जाने वाले रनवीर और दिपिका भी एक टाइम था जब एक दूसरे की महबबत में नहीं बलकि किसी दूसरे स्टार के साथ महबबत में घिरफतार थे रनवीर सिंग का नाम जहां ही मैन यानि धहमेंदर की बड़ी बेती आहाना से लेकर अनुशका तक से जोड़ चुका है वही दिपिका कपूर खांदान के चिराग रनवीर से कितनी बेपना महबबत करती थी वो दो जन जाहिर है लेकिन फाइनली एर 2018 की 14 नमेंबर को रनवीर और दिपिका ने एक दूसरे के साथ शादी की कस्मे खाली ट्राजडी किंग दिलिप कुमार का पहला प्यार उनकी फिल्म की आक्टरस कामनी कौशल के साथ था इसके बाद उनका नाम जुडा फेमस आक्टरस और ब्यूटी रही मधुबाला से फिल्म नया दोर के टाइम आउट्डरस शूटिंग के लिए मधुबाला की फादर ने 50,000 लेकर वादा किया था कि वो उन्हें आउट्डरस शूट पर जाने देंगे लेकिन मधुबाला को उन्होंने शूटिंग करने से ही नकार कर दिया इस बात से दिल्म कुमार इतने नराज हुए कि मामला खोट तक पहुचा जहां दिल्म कुमार ने फाइनली एक्सेप्ट किया कि वो मधुबाला से बेवना महपत करते है लेकिन बावजू दिस के दिल्म कुमार का नाम और भी कई आकिसे से जुड़ चुका है